हेलो बच्चों बच्चों क्वेश्चन है 2025 plants are to be planted in a garden in such a way that each row contains as many plants as the number of rows. Find the number of rows and the number of plants in each row. Okay, this is the question. Question में क्या कहा गया है बच्चों कि 2025 प्लांट्स हैं जिनको हमें एक गार्डन में प्लांट करना है। किस तरीके से कि each row contains as many plants, कि हर एक रो उतने ही प्लांट रखे जितने की रोज हैं। ओके, मतलब जितनी रोज होंगी उतनी ही हर रो में प्लांट्स होंगे। ओके, तो हमें फाइंड क्या करना है, number of rows and the number of plants in each row. Okay, तो चलिए फाइंड करते हैं। पहले बच्चों मैं इसको आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ, ठीक है। इस क्वेश्चन को सपोज कीजिएगा बच्चों, तीन रोज हैं, ठीक है, ये तीन रोज हैं और हर रो में थ्री ही प्लांट हैं, थ्री ही रोज हैं, वन टू थ्री, और हर रो में थ्री ही प्लांट हैं। ओके, तो बताइए बच्चों कितने प्लांट हो गए total, three six and nine, total plant हो गए हमारे नाइन। अब बच्चों आपसे कहा जाए कि नाइन प्लांट्स को गार्डन में इस तरीके से लगाना है कि हर रो उतने ही प्लांट रखे जितने की नंबर ऑफ रोज हैं। ओके, तो आप क्या करोगे, इसका स्क्वायर रूट कर दोगे। तो स्क्वायर रूट निकालते हैं, नाइन लिखते हैं, इसके सबसे पहले फैक्टर्स फाइंड करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, ओके, थ्री वन जा थ्री, तो हमें नाइन का स्क्वायर रूट क्या मिला, सबसे पहले स्क्वायर रूट का साइन लगाया और नाइन लिखा, फिर नाइन के जितने भी फैक्टर्स आए उनको कॉपी करके स्क्वायर रूट के साइन के अंदर लिख दिया। अब आपको पता है कि स्क्वायर रूट किस तरीके से निकालते हैं, जो पेयर बनता है उस पेयर में से एक नंबर को बाहर ले लेते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री, यहाँ पे थ्री का पेयर बना तो थ्री को बाहर ले लिया। तो बच्चों नाइन का स्क्वायर रूट कितना आया, थ्री, मीनिंग आपको थ्री ही रोज बनानी पड़ेंगी और हर रो में थ्री ही प्लांट्स लगाने पड़ेंगे अगर आपके पास टोटल नाइन प्लांट्स हैं। ओके, यहाँ पर बच्चों नाइन प्लांट्स लिए गए थे, बट यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा प्लांट्स लिए गए हैं। कितने प्लांट्स लिए गए हैं, two thousand twenty five plants. इन प्लांट्स को गार्डन में इस तरीके से प्लांटेड करना है कि ईच रो में उतने ही प्लांट हों जितने की नंबर ऑफ रोज हों। इसमें भी क्या करना है, जैसे आपने यहाँ पे नाइन प्लांट्स को गार्डन में प्लांट किया था इस तरीके से कि हर रो में उतने ही प्लांट हों जितने की नंबर ऑफ रोज हैं। तो हमने क्या किया था, स्क्वायर रूट किया था। स्क्वायर रूट से हमें पता चल गया कि हमें अगर नाइन प्लांट्स हैं तो हमें तीन ही रो बनानी पड़ेंगी और हर रो में तीन ही प्लांट लगाने पड़ेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से नाइन प्लांट्स एडजस्ट हो जाएंगे। सेम वे इसमें भी हमें क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। ओके, तो चलिए स्क्वायर रूट करते हैं।
2025 का स्क्वायर रूट करेंगे। सबसे पहले इसको थ्री से डिवाइड करते हैं। टू से तो डिवाइड होगा नहीं क्योंकि वंस प्लेस पर फाइव है, थ्री से ये डिवाइड हो जाएगा क्योंकि इसका डिजिट्स का सम कितना आ रहा है, five plus two plus zero plus two nine, और नाइन थ्री से डिवाइड हो जाता है, इसलिए हम इसको थ्री से डिवाइड करेंगे। ओके, थ्री सिक्स या एटीन, टू कैरी, थ्री सेवन या ट्वेंटी वन, वन कैरी, थ्री फाइव या फिफ्टीन। अब ये फिर से थ्री से डिवाइड हो जाएगा क्योंकि six plus seven plus five कितना होगा, एटीन, और एटीन थ्री से डिवाइड हो जाता है, तो ये नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो चलिए थ्री से डिवाइड करते हैं। थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन कैरी, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये फिर से थ्री से डिवाइड हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब ये थ्री से डिवाइड नहीं होगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर पे। तो नेक्स्ट प्राइम नंबर होगा हमारा फाइव, ये फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तो चलिए फाइव से डिवाइड करते हैं। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव एंड फाइव बन जा फाइव। तो बच्चों अब हम इसका स्क्वायर रूट फाइंड करते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का। ठीक है, स्क्वायर रूट का साइन लगाया, उसके अंदर लिखा टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। फिर से स्क्वायर रूट का साइन लगाएंगे और टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के जो ये फैक्टर्स हैं इनको कॉपी करके यहाँ पर लिख देंगे। तो चलिए लिख देते हैं three into three, three into three and five into five. Okay, अब पेयर बना लेंगे। एक थ्री का पेयर बन गया, फिर से थ्री का पेयर बन गया और फिर से फाइव का पेयर बन गया। थ्री के पेयर में से एक थ्री बाहर ले लेंगे, फिर से थ्री के पेयर में से एक थ्री को बाहर ले लेंगे और फिर से फाइव के पेयर में से एक फाइव को बाहर ले लेंगे। मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन एंड नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो आंसर कितना मिला हमें, फोर्टी फाइव। मीनिंग बच्चों हमें फोर्टी फाइव ही रोज़ बनानी पड़ेंगी और हर रो में फोर्टी फाइव ही प्लांट लगाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं the number of rows equal to forty five, okay, and the number of plants in each row equal to forty five. Okay, तो बच्चों टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव प्लांट्स को जब हम एडजस्ट करेंगे गार्डन में तो किस तरीके से एडजस्ट करेंगे, फोर्टी फाइव ही हम रोज़ बनाएंगे और हर रो में हम फोर्टी फाइव ही प्लांट लगाएंगे। ओके, तो इस तरीके से हम टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव प्लांट्स को गार्डन में यूज कर पाएंगे। Okay, thank you.